हालो फ्रेंज वेलकम तो मैं चानल स्वाल विक्ति आइम डॉक्टर वाग और अज का हमारा टॉपिक है अनीमिया याने शेरीर में खून की कमी होना इसके लक्षन है दोस्तों सास फुलना थकावट महसूस होना सर भारीपन लगना चेस्ट पिन होना कुछ करने में मन लगना ह हर बार नीद आ रही है ऐसे लगना स्कीन का पेल दिखना पॉटी में खून जाना डल दिखना ये सारे लक्षन अनीमिया के व्यक्ति में दिख सकते हैं ऐसे ही इनफर्मेशन और नौलेज के लिए मेरा चानल स्मॉल बिग तिंग्स ज़रूर सस्क्राइब करें और बेल स्राइब स्रशी अनिमिया जिसमें ये लाल पेशेओं की साइज चोटी होती है दूसरा है नारमसाइटिक अनिमिया जिसमें लाल पेश ये कोशी का की साइज नॉर्मल होती है और तीसरा टाइप है मैक्रोसाइटिक अनिमिया जिसमें लाल पेशों की साइज बड़ी होती है तो दोस्तों हम जानेंगे कि ये अनिमिया किन कारणों के वज़े से होता है पहला और सबसे इंपोर्टन कारण है कि शरीर से खून का बह जाना और इस खून बहने की मातरा बहुत ज्यादा होना या बहुत ज्यादा सम्मय के लिए होना या शरीर से खून बहना की समस्या लंबे देर तक रहना महिलाओं में जो मासिक धर्म होता है उसमें शरीर से खून की मातरा कम होती है शरीर के अंदरुनी या बाहरी हिस्से की जखम से खुन बहना ज्यादगर के अंदरी जखम जो होते जो हमारी फूड पाइप से लेकर पॉटी की जगा तक यह खुन बहने की समस्या हो सकती है जिसमें इसोफिजल अर्सर होते हैं गैस्ट्रिक अर्सर होते हैं डियोडेनल अर्सर होते हैं या अतडियों की बिमारी रहती हैं अतडियों के कैंसर रहते हैं पाइल्स की बिमारी आती हैं फीशर की बिमारी आती हैं इन कारणों से शरीर से खुन की कमी हो सकती है दूसरा और important कारण है दोस्तो शरीर में iron की यानि लोहों की मात्रा कम होना अगर किसी व्यक्ति के खाने में iron की मात्रा बराबर से नहीं जा रही है या खाने से iron की मात्रा बराबर जा रही है लेकिन उसके शरीर में digestion के कुछ problem है और उस problem की वज़े से यह iron शरीर में absorb नहीं होता है तो उसे iron deficiency anemia कहते है इसमें गर्ववती वहिला के शरीर में पानी की मात्रा बढ़ जाती है इसलिए खून ज्यादा dilute होता है याने खून का गाड़ापन कम होता है इसलिए ये गाड़ापन जब कम होता है तो हिमोगलोबिन की मात्रा कम दिखाई देती है आगे का कारण है दोस्तो अनीमिया ड्यू टू पूर नियूट्रेशन याने के nutrition में खान पान में कुछ problem है तो उससे होने वाला अनीमिया इसमें बहुत सारे विटमीन साते हैं, मिनरल साते हैं, आयन आता है और विटमीन बीट वेल आता है, फोलिक असीड आता है अगर इन में से कोई भी चीज की मात्रा शरीर में कम जाए या digestion की problem से यह कम absorb होता है तो इस तरीके का अनीमिया उस व्यक्ति को होता है परनीशियस अनीमिया, कुछ लोगों में बीट वेल यह विटमीन शरीर में एपसब करने का problem होता है उनमें यह बीट वेल डेफिशेंसी आती है, उन्हें परनीशियस अनीमिया होता है मेडिकेशन की वज़े से होने वाला अनीमिया दोस्तों कुछ मेडिकेशन ऐसे होते है, जिसमें लोहों की मातरा शरीर में कम एपसब होती है या लाल पेशिया मारे जाती है इसलिए यह टाइप का अनीमिया होता है, जैसे के किमोधेरपी तो ऐसे बहुत सरे अनिमिया के टाइप है जिने हमें आगे की टेस्ट करके पता चल सकता है तो इसमें इपोर्टन टेस्ट है CBC याने हीमोग्राम करना जिसमें हमें हीमोगलोबिन की मातरा समझ में आती है दूसरी टेस्ट है stool for occult blood इसमें समझता है कि हमारे party में अगर आंतों में या digestive system में कहां से खून बहरा है तो वो समझ में आता है आगे की टेस्ट हैं जैसे के hb electrophoresis, ferritin की मातरा चेक करना, folic acid की मातरा चेक करना, vitamin b12 की मातरा चेक करना, liver function टेस्ट करना जिसमें समझता है कि liver ठीक से काम करता है या नहीं, kidney function टेस्ट करना जिसमें समझता है कि kidney को कुछ बीमारी है तो erythropoietin secret होने में कुछ problem आती है क्या transferrin level चेक करना, folic level देखना, lead की level देखना, ये सारे टेस्ट आपको बता सकते है कि आपको अनीमिया है या नहीं retic count और bone marrow biopsy भी important टेस्ट होती है आगे के वीडियो में हम देखेंगे कि हमें इस अनीमिया को आप अपने लेवल पे केसे ठीक कर सकते हैं मैं उम्मीद करते हूँ कि आपको ये वीडियो जरूर अच्छी लगेगी please share this video with your friends, colleagues and relatives too and subscribe to my channel Small Big Things for regular updates bye bye